जय हिंद। इस वीडियो में लोग के Kalpana industry लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। आज के माहौल के हिसाब से इस कंपनी में लंबी अवधि के लिए निवेश करना आपके लिए मुनाफे का सौदा साबित हो सकता है, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि इसी के नाम से मिलती जुलती एक और कंपनी है जिसका नाम है के Kalpana प्लास्टिक industry लिमिटेड। मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ के Kalpana industry लिमिटेड कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ। हालांकि आप ध्यान से देखेंगे तो दोनों का बिजनेस मॉडल काफ़ी हद तक सेम ही है। यह कंपनी भी plastic raw material, synthetic fibre और सिंथेटिक रबर का निर्माण करती है। और जो के Kalpana plastic industry limited company है, जिसके बारे में मैं बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूँ, वह कंपनी भी प्लास्टिक का ही कारोबार करती है। यहाँ सिर्फ के Kalpana industry लिमिटेड कंपनी के बारे में बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप है 418 करोड़ रुपए, अर्थात एक माइक्रो स्मॉल कैप कंपनी है। और शेयर प्राइस देखिए चौवालीस रुपये है, अप ट्रेंड में है, अर्थात शेयर के प्राइस में आज से आज से इसमें तेजी देखने को मिल रही है। कल जब एक कंपनी का शेयर प्राइस बंद हुआ था तो आप देखेंगे इकतालीस रुपये पचास पैसा पर बंद हुआ था और आज ओपन हुआ इकतालीस रुपये पचपन पैसा पर। और अभी जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ बारह एक बजे के आसपास चौवालीस रुपये तक शेयर प्राइस चला गया है। मतलब एक शानदार तेजी आज से इस कंपनी के शेयर प्राइस में देखी जा रही है। हाई लगा चुका है तिरसठ रुपये का। पिछले साल अगस्त माह में कंपनी ने अपना तिरसठ रुपये का हाई लगाया था। उसके बाद कई बार शेयर प्राइस अपने हाई के करीब आया। एक बार तो बहुत हद तक इसके करीब आ गया था, लेकिन हाई को ब्रेक नहीं कर पाया। इस बार जो कंपनी के शेयर प्राइस में तेजी देखने को मिल रही है, उम्मीद है कि हाई को ब्रेक कर दे। अगर अपने हाई को यह शेयर प्राइस ब्रेक कर देता है तो काफ़ी आगे जा सकता है यह अभी इस साल कंपनी का शेयर प्राइस। समझेंगे रिटर्न्स एक दिन में देखेंगे तो छः परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। और अगर एक सप्ताह तक एक माह का रिटर्न देखें तो अभी निगेटिव में है, क्योंकि शेयर प्राइस में आज से तेजी आना शुरू हुआ है। तो उम्मीद है कि अब कहीं जाकर यह एक सप्ताह और एक माह का रिटर्न जो निगेटिव में है यह पॉजिटिव में हो। रिटर्न यहाँ देखेंगे रेजिस्टेंस लेवल की बात करते हैं, यानी कि जो शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है तो जब यह छियालीस रुपये तक पहुंच जाएगा या छियालीस रुपये का जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है इसको पार कर जाएगा, तब माना जाएगा कि शेयर प्राइस में असली तेजी आई है। हो सकता है यहाँ से फिर कहीं नीचे की तरफ चल जाए, लेकिन जब रेजिस्टेंस लेवल का जो इसका है उसको पार कर जाएगा तब शेयर प्राइस में असली तेजी दिखनी शुरू हो जाएगी। सपोर्ट लेवल है बयालीस रुपया। हालांकि नीचे आने की तो कोई बात नहीं है, शेयर प्राइस को ऊपर ही जाएगा, फिर भी अगर नीचे आता है तो बयालीस रुपये के आसपास तक आ सकता है। आरएसआई देखिए 40 के आसपास है और अप ट्रेंड में है, मतलब आरएसआई ऊपर जा रहा है। तो जब स्वाभाविक आरएसआई ऊपर जा रहा है तो शेयर प्राइस भी ऊपर ही जाएगा। और आरएसआई 40 के आसपास है, फिलहाल इतना जल्दी नीचे लुढ़कने का इसका कोई चांस नहीं है जब तक 80 के पार नहीं चला जाए। क्वार्टरली रिजल्ट देखिए, कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट जो दिसंबर तिमाही के रिजल्ट हैं उसमें कंपनी का रेवेन्यू पाँच सौ नवासी करोड़ से बढ़कर पाँच सौ बावन करोड़ रुपया हुआ है। बढ़ के नहीं, सॉरी, कम हो गया है रेवेन्यू इस बार। देखिए रेवेन्यू में थोड़ी सी गिरावट हुई है, कंपनी के सेल्स ज़्यादा नहीं हुए होंगे, हालांकि प्रॉफिट बढ़ा है। देखिए प्रॉफिट क्वार्टर टू में कंपनी को तेरह करोड़ चौवालीस लाख का हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में देखेंगे तो चौदह करोड़ बयालीस लाख का हो गया है। प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ा है। और अर्निंग पर शेयर देखिए एक रुपया तैंतालीस पैसा था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर एक रुपया तिरपन पैसा हो गया है।
मतलब क्वार्टरली रिजल्ट की अगर बात करें तो सिर्फ रेवेन्यू थोड़ा बहुत नहीं बढ़ा है, बाकी प्रॉफिट और अर्निंग पर शेयर बढ़ा है। हो सकता है कंपनी को ऑर्डर कम मिले इसलिए सेल्स नहीं हुआ है, अगले क्वार्टर में यह जो रेवेन्यू कम हुआ है वो भी मेंटेन हो जाएगा। यहाँ समझेंगे कंपनी के पास रिजर्व है तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का। मार्केट कैप देखिए जरा सा आप चार सौ अठारह करोड़, और इसके पास जो कैश रुपया है वो भी तीन सौ इकहत्तर, करीब करीब मार्केट कैप जितना का उतना कंपनी के पास कैश रुपया है। हालांकि और यह भी देखेंगे तो बढ़ते जा रहा है क्वार्टर टू क्वार्टर। कर्जे की बात करें तो एक सौ बावन करोड़ रुपए कर्ज भी हैं, जैसे हालांकि एक सौ बावन करोड़ रुपए इसके रिजर्व से कम है, लेकिन फिर भी एक सौ बावन करोड़ रुपए एक पेनी स्टॉक के लिए काफ़ी बड़ी बात होती है। कंपनी को कर्ज कम करते रहना चाहिए, लेकिन यहाँ आप देखेंगे तो क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी का कर्जा भी बढ़ते जा रहा है। हालांकि ये बड़ी बात नहीं है, कर्जा होता है, कंपनियां जब व्यापार करती है तो उनके ऊपर थोड़ा बहुत कर्ज होता है और समय समय पर कंपनियां अपने कर्जे को कम भी करते रहती हैं। कंपनी के पास रिजर्व है, रिजर्व अच्छी खासी मात्रा में इसलिए कंपनी डिविडेंड भी देती है। कंपनियां तभी डिविडेंड देती है जब कंपनी के पास पैसा होता है, तो इसके पास पैसा अच्छा खासा है। और देखिए कंपनी हर एक साल डिविडेंड देती है। पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में भी कंपनी ने डिविडेंड दिया था सत्रह सितंबर को। सत्रह सितंबर को कंपनी ने बीस पैसा के आसपास डिविडेंड दिया था। पेनी स्टॉक है तो पेनी जो शेयर्स होते हैं पैसा में ही डिविडेंड देते हैं, रुपया में बहुत कम देते हैं। तो इस कंपनी ने भी एक शेयर पर बीस पैसा डिविडेंड दिया था और यह डिविडेंड इस साल भी मिलेगा और आने वाले हर एक साल में भी कंपनी डिविडेंड देगी, अगर कंपनी का ऐसा ही मुनाफा चलता रहा तब। और प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो अच्छी खासी इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, करीब करीब पचहत्तर प्रतिशत की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स के पास। पेनी स्टॉक में इतनी बड़ी मात्रा में प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी होना काफ़ी बड़ी बात होती है। पब्लिक के पास देखेंगे तो सिर्फ पच्चीस पॉइंट एक छः प्रतिशत की हिस्सेदारी है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि इसमें मैनिपुलेशन होने के चांस या ऑपरेटर्स के गेम खेलने के चांस बहुत हद तक कम हो जाते हैं। तो अब अगर ओवरऑल बात करें तो यह जो के Kalpana industry लिमिटेड कंपनी है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और इसका बिजनेस मॉडल जो है देखिए प्लास्टिक के जो रॉ मटेरियल कंपनी बनाती है, जैसे प्लास्टिक कुर्सी बनते हैं या और भी सामान बनते हैं, इसका डिमांड कभी कम नहीं होगा भारत में। तो बिजनेस मॉडल भी ठीक है, फंडामेंटल भी ठीक है। अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो बेशक कर सकते हैं, अभी भी मौका है, अभी भी कुछ आर एस आई ज़्यादा नहीं गया, यहाँ पर भी आप बाई कर सकते हैं। और अगर कुछ दिन आप रुकना चाहते हैं तो फिर रुक भी सकते हैं। हालांकि शेयर प्राइस नीचे आएगा इसकी उम्मीद कम है, धीरे धीरे ऊपर ही जाएगा। और जिसके पास पहले से इस कंपनी के शेयर है तो बेशक आप इसको होल्ड कीजिए, लंबी अवधि के लिए इसमें निवेश करके रखिए, आपको मुनाफा होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए और आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो भी बताइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।